हमारा देश आज कृषि के क्षेत्र में बड़ा और अहम स्थान है। हमारा किसान अन्नदाता खेती के साथ साथ रिकॉर्ड फसलों का भी उत्पादन करते हैं। बात चाहे हरित क्रांति के समय की हो या आज की, हमारे देश की मिट्टी और अन्नदाता किसान हमारे देश की 130 करोड़ जनता को कभी अनाज की कमी नहीं होने देते। नमस्कार, Krishi Darshan कार्यक्रम में आपका स्वागत है। हमारा आज का विषय है पहाड़ी कृषि में किसान उत्पादन संगठन की भूमिका। इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे बीच स्टूडियो में उपस्थित हैं डॉक्टर बिंदिया दत्त, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर हैं प्रचार शिक्षा व संचार विभाग, college of community science, Chaudhary Sarwan Kumar, Himachal Pradesh कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में। डॉक्टर बिंदिया, आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है।
Thank you madam.
आ, सबसे पहले डॉक्टर बिंदिया, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि पहाड़ी कृषि विभाग जो उत्पादन संगठन है वो क्या है?
जो कृषि संग, उत्पादन संगठन है, इसको फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन भी आप बोलते हैं। तो आप देखते हैं कि हिमाचल प्रदेश जो है वो एक कृषि प्रधान प्रदेश है, क्योंकि यहाँ पे 90 परसेंट पॉपुलेशन जो है हमारी वो रूरल एरियाज़ में रहती है और जो है मैक्सिमम लोग जो है वो एग्रीकल्चर से जुड़े हुए हैं।
जी।
तो इसमें ऐसा है कि हमारे जो किसान हैं वो अकेले अकेले कृषि करते हैं। उसमें उन्हें जो है इनपुट, जो भी सीड, फर्टिलाइज़र, जो भी इनपुट सप्लाई चाहिए, उसके लिए या तो उन्हें मार्केट जाना पड़ता है। कई बार ऐसा होता है कि जब तक वो मार्केट पहुंचते हैं तब तक इतना समय हो जाता है कि वो चीज़ें ख़त्म हो गई होती हैं। और दूसरा ये है कि जब वो मार्केट में वो चीज़ें उपलब्ध नहीं है तो नेचुरली उनकी जो ग्रोइंग सीज़न है वो निकल जाता है।
जी।
ग्रोइंग सीज़न निकल जाएगा तो फिर उसमें जब लेट सोन या अर्ली सोन वैरायटीज़ वो नहीं लगा पाएंगे तो नेचुरली उनकी जो प्रोडक्शन है उस पर फ़र्क पड़ेगा। तो जो संगठन है हमारे वो क्या करते हैं, ये जो हमारे संगठन है जैसे 10 या 15 फार्मर्स जुड़ जाते हैं और वो जो है वो इनपुट सप्लाई जो है ईजिली डायरेक्ट होलसेलर से डील कर लेते हैं और वहाँ से इनपुट सप्लाई जो है उनको मिल जाती है।
जी जी।
तो ये एक टाइप का, जैसे हम बोलते हैं ना कि अकेली लकड़ी जो है वो टूट सकती है, पर जब हम ग्रुप में काम करते हैं तो वो जो है एक ग्रुप की एक से होती है और उसको तोड़ना बहुत मुश्किल होता है।
जी। जी।
तो ये बहुत ही अच्छा संगठन है जो हमारे फार्मर्स को जो है बनाना चाहिए।
ठीक है डॉक्टर बिंदिया, आपने बहुत अच्छी बात बोली कि एक लकड़ी टूट जाती है, जो ये संगठन है वो कभी नहीं टूटता। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, इसका संगठन, जैसे आपने बताया कि फार्मर्स हैं, तो एक जो फार्मर है वो उसके साथ कैसे जुड़ सकता है?
हाँ जी, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका कि कैसे जुड़ सकते हैं, क्योंकि हम बोलते हैं और आजकल तो सोशल मीडिया इतना है, सब पढ़ते भी हैं कि फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, पर फार्मर्स जो हैं हमारे उनको पता ही नहीं है बेचारों को कि कैसे बनाना है, कैसे चलना है।
जी।
तो इसमें क्या होता है कि ज़्यादातर हम देखें तो हमारे एक मतलब हम जो करते हैं तो उसमें एक सर्कल होता है, एक साइकिल है, बेल शेप्ड कर्व होता है हमारे फार्मर्स का।
जी।
जैसे इनोवेटर्स होते हैं, हमारे अर्ली मेजॉरिटी होते हैं, अर्ली अडॉप्टर्स होते हैं, लेगार्ड्स होते हैं। तो इनोवेटर्स हमारे जो ज़्यादातर रहते हैं वो प्रोग्रेसिव फार्मर्स।
जी।
प्रोग्रेसिव फार्मर्स मतलब कि जो हमारे जिनके पास खेत बड़े बड़े हैं और वो जो है नई चीज़ें ट्राई कर सकते हैं, वो टू परसेंट होते हैं।
जी।
तो बहुत ही कम परसेंटेज है उनकी। तो हमारे प्रदेश में भी ऐसा है कि जो हमारे ज़्यादातर किसान हैं वो कैसे हैं, सीमांत और लघु किसान हैं, मतलब छोटे छोटे हैं, टू हेक्टेयर से कम लैंड है, तो उनके लिए जो है बहुत मुश्किल हो जाता है कि कैसे वो टेक्नोलॉजी लें या कैसे वो सीड जो हाइब्रिड वैरायटीज़ आ रही हैं उसका लाभ कैसे लें।
लघु किसान।
और 84 परसेंट पॉपुलेशन है हमारे प्रदेश में, हमारे स्टेट में, जो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स की है। तो आप खुद सोचिए कि जब 84 परसेंट पॉपुलेशन हमारी ऐसी होगी जिनको आ, मतलब जिनके पास कम लैंड है तो उनके पास टेक्निकल नो how कम है, क्योंकि एक अप्रोच रहती है कि जो इनोवेटर्स, हम भी क्या है, हम ये सोचते हैं कि जो रिस्क टेकिंग एबिलिटी है वो इनोवेटर्स की ज़्यादा होती है, तो हम क्या करते हैं कि इनोवेटर्स को अप्रोच करते हैं कि वो जो भी हमारी टेक्नोलॉजी है उसको अडॉप्ट कर लेगा, तो हम जो है उनको रीच नहीं कर पाते हैं।
जी। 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 जी।
उससे क्या होता है कि जब हमारी 84 परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है जो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं और उनके तक हमारी टेक्नोलॉजी नहीं जा रही है, तो नेचुरली हमारी जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है उस पर फ़र्क पड़ेगा, है ना, और स्टेट की जो इकोनॉमी है उस पर फ़र्क पड़ेगा।
फ़र्क पड़ेगा।
तो इसके लिए हमें जो है जो हमारे स्मॉल मार्जिनल फार्मर्स हैं उनको जोड़ना, उनको मेन स्ट्रीम में लाना बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसी के लिए जो है फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस का कंसेप्ट लाया गया है ताकि इनकी डेवलपमेंट भी प्रोग्रेसिव फार्मर्स के साथ होती रहे, वो मेन फोकस है।
जो छोटे छोटे फार्मर्स को ध्यान में रखते हुए इस ऑर्गेनाइजेशन का संगठन किया गया है।
हाँ जी, हाँ, बिल्कुल सही, हाँ जी।
जैसे आपने इसमें बताया कि छोटे फार्मर्स को इस पे मेन फोकस किया गया है, तो इनका मेन मोटिव क्या है?
मेन मोटिव यही है कि जैसे जो हमारे स्मॉल फार्मर्स हैं वो उनकी इतनी आप बोल सकते हैं खरीदने की क्षमता नहीं है या मार्केट तक जाने की क्षमता नहीं है।
जी। बिल्कुल।
कई बारी हमारे फार्मर्स ऐसे होते हैं कि किराए के लिए भी सोचते हैं कि किराया कहाँ से मैनेज करेंगे, मार्केट में जाएंगे, सीड लेके आएंगे, फिर थोड़े टाइम के बाद हमें फर्टिलाइज़र अप्लाई करना है तो उसके लिए जाएंगे। तो पूरी इकोनॉमिक्स जब कैलकुलेट करते हैं तो उनको लगता है कि नहीं, ये तो बहुत ही कॉस्टली अफेयर है और कैसे करेंगे। तो कई बारी अब आपने देखा धीरे धीरे लोग जो हैं वो छोड़ने लग पड़े हैं कि ये नहीं, हम नहीं कर सकते हैं, लेबर इंटेंसिव भी है और टेक्नोलॉजी उनके पास नहीं है।
जी। जी।
अब लेबर इंटेंसिव है, टेक्नोलॉजी है नहीं। पहले क्या होता था कि हमारे संयुक्त परिवार होते थे, परिवार बड़े होते थे, तो लोग जो है मिलजुल के काम कर लेते थे, है ना, लेबर की बाहर से ज़रूरत नहीं पड़ती थी।
जी। काम कर लेते।
अब क्या है, परिवार छोटे हैं, उसमें से भी हमारा प्रदेश अगर हम लेते हैं तो वहाँ पे मेल मेंबर्स जो हैं वो जॉब्स के लिए जो है उनको बाहर जाना पड़ता है। जो बर्डन है वो होनली एंड सोनली जो विमेन है हमारी उनके ऊपर होता है।
जी। जी।
बच्चे एजुकेशन में एंगेज्ड हैं, उनके पास टाइम नहीं है, तो अकेली लेडी को वो सब चीज़ें मैनेज करने पड़ती हैं। फिर लेडी सोचती है कि कौन इतना करे, तो जहाँ पहले वो दस पंद्रह खेत लगाते थे, अब उन्होंने कम करके जो है आठ या नौ खेत कर दिए हैं कि हमसे मैनेज नहीं होता है। तो बट ये है कि हमारे पास टेक्नोलॉजीज़ हैं, हमारे पास एडवांस्ड टेक्नोलॉजीज़ आ गई हैं। जैसे पहले प्लोइंग करते थे तो बैलों से हल चलाते थे, है ना, तो उस टाइम पे मेल मेंबर्स की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा होती थी।
बिल्कुल सही।
अब क्या है, अब लेडी, अब पावर टिलर्स आ गए हैं। बट प्रॉब्लम क्या है कि जो हमारे स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स जिनकी मैं बात कर रही थी पहले, उनको पता ही नहीं है कि ये टेक्नोलॉजीज़ हैं और कहाँ से खरीदेंगे, कैसे जाएंगे, किसको अप्रोच करेंगे।
जी।
तो जो अब हमारा एफपीओ बन जाता है, तो एफपीओ जो है वो जब एक कंपनी के रूप में रजिस्टर्ड हो जाता है तो वो जो है बहुत हेल्पफुल रहता है, क्योंकि जो भी गवर्नमेंट एजेंसीज हैं वो एक संगठन को जो है डायरेक्ट अप्रोच करती हैं, क्योंकि उन्हें अपनी टेक्नोलॉजी को डिसेमिनेट करना है।
जी।
तो डिसेमिनेशन के लिए वो क्या करते हैं कि उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को अप्रोच करते हैं ताकि उनका काम जल्दी हो जाए।
जी।
और दूसरा क्या है, हमारे जो फार्मर्स हैं वो ज़्यादा नंबर में हमें मिल जाएंगे तो हमारी टेक्नोलॉजी डिफ्यूजन भी ज़्यादा हो जाएगी।
टेक्नोलॉजी।
और जो हमारे इनोवेटर्स, जो ऑलरेडी मैं आपको बता रही हूँ कि इनोवेटर्स जो है वो प्रोग्रेसिव होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन में भी फर्स्ट स्टेप कौन लेगा, जो रिस्क लेने वाला हो ना, तो वो रिस्क जो रिस्क टेकिंग पर्सन्स जो हैं हम उन्हें अप्रोच करेंगे, नेचुरली वो हमारी टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करेंगे।
जी। रिस्क लेने वाला है।
और साथ के साथ क्या होगा, जो हमारे स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं उन्हें भी हेल्प मिल जाएगी। जो पावर टिलर एक गांव में आएगा तो जब वो उस समूह के साथ जुड़े होंगे तो उनका राइट बन जाएगा ना उस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करने का, तो बहुत हेल्पफुल रहेगा उन लोगों के लिए।
जी। अडॉप्ट करने का। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को अगर हम बात करें चलाने की तो फाइनेंशियल जो होता है वो सबसे बड़ी चीज़ है कि पैसा कहाँ से जनरेट हो। तो ये जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है इसका फाइनेंशियल सोर्स क्या है?
हाँ, इसके बहुत सारे सोर्सेज हैं। जैसे लोग जो हैं, जो इनोवेटर्स की बात मैंने कर दी, तो वो कुछ अपना पैसा लगा लेते हैं। मान लिया लाख लाख रुपया दस लोगों ने लगाया तो दस लाख हो गया।
जी।
दस लाख जब वो लगा देंगे, उसके बाद फर्स्ट ऑफ ऑल वो दस या पंद्रह लोग अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेंगे, उसको रजिस्टर करवाना ज़रूरी है, तभी उन्हें गवर्नमेंट से सपोर्ट मिल पाएगी।
जी।
तो इक्विटी शेयर के रूप में गवर्नमेंट जो है, अगर दस दस एक एक लाख उन्होंने डाला है, दस लाख हुआ है, तो गवर्नमेंट इक्विवेलेंट शेयर जो है वो देगी। उसके बाद क्या है, वो जाएंगे विलेजेस में जाएंगे, चाहे वो गवर्नमेंट एजेंसीज के थ्रू जाएं, चाहे एनजीओज के थ्रू जाएं, और फार्मर्स को मोटिवेट करेंगे।
जी।
अब स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स को तो नॉलेज नहीं है कि ऐसी कोई एफपीओ एग्जिस्ट करती है, तो उनके ग्रुप्स बनाना, फार्मर इंटरेस्ट ग्रुप्स बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है।
नहीं है। जी।
तो ये जो ऑर्गेनाइजेशंस जो दस से पंद्रह लोग जुड़े हैं, ये किसी एनजीओ, कोई एनजीओ इनको ले लेगा, या कोई अपने small farmer agri business consortium है वो काम कर सकता है, नबार्ड जो है वो बनाता है, वो फंड करता है। तो वो क्या करेंगे कि इन जो डायरेक्टर्स हैं और जो भी हमारे ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप में जितने भी लोग एंगेज्ड हैं, वो जाके फार्मर्स के साथ बात करेंगे और वहाँ पे उन्हें उन्हें मोटिवेट करेंगे कि वो इन एफ पी ओज़ के साथ जुड़ें और इसका लाभ लें। तो एक तो वो है, दूसरा गवर्नमेंट इनको सपोर्ट करती है, तीसरा ये होता है कि आपने देखा है कि कई बारी ये जो एफ पी ओज़ हैं ये डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होती हैं होलसेलर्स के, जैसे इन्हें सप्लाई चाहिए, इनपुट सप्लाई चाहिए, सीड चाहिए, फर्टिलाइज़र चाहिए, पेस्टिसाइड्स चाहिए, तो कई बारी जो होलसेलर्स होते हैं वो ही इनको फंड कर देते हैं, वो ही एफ पी ओज़ बना देते हैं।
जी।
वो क्या करते हैं, पूरा सीड दे देते हैं कि आपने अपनी इतने एरिया में ये सीड लगाना है और हमें जो है जब ये पैदावार हो जाएगी तो वो ही डायरेक्टली इसको क्या करते हैं, परचेज कर लेते हैं। तो डबल बेनिफिट हो जाता है कि आपको दर दर भी भटकना नहीं पड़ा और आपकी जो मार्केटिंग है वो भी ईजिली होगी प्रोडक्ट की, घर से ही मतलब आपका प्रोडक्ट जो है वो मार्केट तक पहुँच गया।
मार्केट तक पहुँच गया।
तो ये डबल बेनिफिट हो जाता है फार्मर्स के लिए।
ठीक है डॉक्टर बिंदिया, जैसे आपने ये बताया कि गवर्नमेंट की भी कई स्कीम्स हैं, जैसे हम देखते हैं कि हिमाचल जो कृषि के क्षेत्र में जो है सबसे आगे है और प्रोडक्शन भी सबसे आगे, तो इसके सफलता का मेन रीज़न क्या है?
हाँ जी। सफलता का रीज़न ये है कि गवर्नमेंट हमारी बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही है। फार्मर्स जो हैं, अब अब जैसे 84 परसेंट हमारे जब स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, जब वो खेती बाड़ी नहीं करेंगे तो आपको मैंने जैसे पहले भी बताया कि हमारे ऑटोमेटिकली हमारे स्टेट की इकोनॉमी में फ़र्क पड़ेगा।
जी।
पर हम मोटिवेट कर रहे हैं, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू मोटिवेट कर रहे हैं कि वो इन ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू जुड़ें, ट्रेनिंग्स लें, अच्छे अच्छे इम्प्लीमेंट्स, टूल्स उन उन तक पहुँचाए जाए।
जी।
मार्केटिंग की उनको प्रॉब्लम नहीं रहेगी। जब आपके घर से ही कोई आपका सामान खरीद जाएगा तो हम ऑटोमेटिकली आपका रुझान हो जाएगा कि हम इस काम को करें। जैसे मैंने आपको पहले कहा कि हम जब फील्ड में जाते हैं तो हमने ऑब्जर्व किया है कि लोग बोलते हैं कि अब तो हमने छोड़ दी है खेती बाड़ी।
जी।
क्यों? क्योंकि जो है यहाँ पे हमारे पास टाइम नहीं है, लेबर नहीं है, हस्बैंड मेरा बाहर है, बच्चे मेरे पढ़ रहे हैं, मैं कितना करूँगी। बट जब आप इन ऑर्गेनाइजेशंस के साथ जुड़ेंगे और जब आप एक गाँव में एक पर्सन दूसरे को देखेगा कि इसका प्रोड्यूस जो है वो घर से बिक गया, तो नेचुरली वो मोटिवेट होगा कि मैं भी इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ूँ और मुझे भी फाइनेंशियल रिटर्न्स मिलेंगे। तो ये जो है ऑर्गेनाइजेशन, ये एक टाइप की चेन है। जब आप मतलब एक सर्कल है पूरा, आप उसको मोटिवेट करेंगे, एक को करेंगे दूसरा हो जाएगा मोटिवेट, तीसरा हो जाएगा, और इस तरह से जो है हमारे फार्मर्स और जो हमारे पहाड़ी इलाके हैं यहाँ पे सौ फार्मर्स जो हैं जुड़ के एक ऑर्गेनाइजेशन बना सकते हैं।
जी। डॉक्टर बिंदिया, जैसे आपने ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ने की बात की, हिमाचल जैसी टफ टेरेन है, हर एक जगह चैलेंजेस हैं, तो किसान कैसे, आप जैसे ऑर्गेनाइजेशन है तो कैसे अप्रोच करते हैं और ये जो टफ टेरेन में कैसे ये ऑर्गेनाइजेशंस काम करती हैं?
ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि हिमाचल के जो कंडीशंस हैं वो प्लेन्स से बहुत डिफरेंट हैं, है ना।
बहुत डिफरेंट है।
हमारे जो यहाँ पे खेत भी हैं वो सीढ़ी नुमा खेत हैं। अगर आप टेक्नोलॉजी की भी अब हम रिफाइनमेंट कर रहे हैं टेक्नोलॉजी में, जैसे हमने देखा कि पंजाब से अगर हम कंपैरिजन करें तो वहाँ खेत बड़े बड़े हैं और लोग जो है ट्रैक्टर से खेती करते थे, बट जैसे जैसे हम अपर हिमाचल वाली साइड जाएंगे तो वहाँ पॉसिबल नहीं है कि हम ट्रैक्टर जो है वो यूज़ करें, क्योंकि वहाँ पे खेत ही सीढ़ी नुमा है, ट्रैक्टर आप कैसे पहुँचाएंगे वहाँ पे।
जी।
तो वहाँ पे जैसे रिफाइनमेंट की हमारी टेक्नोलॉजीज़ बनी है, पावर टिलर बन गया है, तो पावर टिलर जो है वो यूज़ कर सकते हैं। दूसरा जो फार्मर्स हैं हमारे वो अप्रोच कर सकते हैं, हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, स्टेट में दो यूनिवर्सिटीज़ हैं, एक हॉर्टिकल्चर यूनिवर्सिटी है, एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है।
जी।
तो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं आपके, आपको कोई सॉइल से रिलेटेड प्रॉब्लम है, आपको लगता है कि नहीं उतनी उपज नहीं हो रही है जितनी होनी चाहिए, तो आप अपनी सॉइल टेस्टिंग करवा सकते हैं। अब उसके लिए फार्मर सोचता है कि कैसे जाएँ, कै, कैसे करें, क्योंकि वो हेजिटेट भी करते हैं फार्मर्स, इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी है किसको जाके मिलेंगे, तो वो भी दिक्कत नहीं है। आजकल किसान कॉल सेंटर्स हैं, आप जो है डायरेक्टरेट ऑफ एक्सटेंशन है, एटिक सेंटर्स हैं पालमपुर में, जहाँ पे जाके आप जो है अपनी समस्या बताएंगे और वहीं पे आपका ऑन the gate है बिल्कुल, इसीलिए एटिक सेंटर्स को ऑन the gate बनाया है ताकि आप वहाँ जाएं, वहाँ पे अपनी समस्या बताएं, वहाँ पे जो भी रिसेप्शन पे होगा वो डायरेक्टली साइंटिस्ट से आपकी बात करवा देगा और आपकी प्रॉब्लम वहीं पे सॉल्व हो जाएगी।
सॉल्व हो जाएगी। जैसे आपने पालमपुर यूनिवर्सिटी की बात की, ये देश में बहुत बड़ा नाम है, तो उन्नत खेती के लिए जैसे ये ऑर्गन जो यूनिवर्सिटी है, तो क्या ये कुछ जागरूक अभियान भी लगाते हैं?
हाँ जी, हमारी देखो यूनिवर्सिटी में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चलते हैं जो जिसमें हम डायरेक्टली फार्मर्स के साथ डील करते हैं। जैसे farmers first program first line programme है, फिर हमारा एक्रिप चल रहा है हमारे ही कॉलेज में, all India coordinated research project है, विमेन इन एग्रीकल्चर पे हमारा मेन फोकस है।
जी। जी।
तो हम लोग मतलब उस प्रोजेक्ट में हम टाइम टू टाइम फार्मर्स के घर पे जाते हैं, उनके साथ विजिट्स करते हैं, उनकी फील्ड में विजिट करते हैं, उनको हम स्टडी करते हैं, उनकी हम जो है पूछते हैं कि आपको जो टेक्नोलॉजी हमने दी है उसमें कहीं पे कोई समस्या है तो आप बताइए, और उसको हम फिर रिफाइन करते हैं। जहाँ से भी जिस भी डिपार्टमेंट ने वो टेक्नोलॉजी रिलीज़ की है, अगर फार्मर्स को कहीं कुछ प्रॉब्लम लगती है तो हम फीडबैक लेके उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट से उसका डील करते हैं और फिर से रिफाइंड टेक्नोलॉजी जो है फार्मर्स को देते हैं। तो इस तरह से जो है यूनिवर्सिटी बहुत अच्छा रोल प्ले कर रही है। बस कोशिश ये है कि फार्मर्स जुड़ें, आगे आएँ, क्योंकि फार्मर्स जो हैं वो जुड़ेंगे, एक समूह के रूप में आगे आएंगे, तभी जो है हम अपनी टेक्नोलॉजी को उन तक पहुंचा सकेंगे और अपनी जो स्टेट है उसकी इकोनॉमी को रेज कर सकेंगे।
जी। जैसे न्यू टेक्नोलॉजी की आप बात कर रही हैं, जैसे आजकल तो टेक्नोलॉजी का ज़माना है, तो जैसे कोई नई टेक्नोलॉजी आई तो अब कई किसान हैं कि नहीं उनको पता है, तो न्यू टेक्नोलॉजी जो आई तो उस ऑर्गेनाइजेशन कैसे उन किसानों तक ये अपना मैसेज पहुंचाती है और उनको एक संदेश देती है और उनको बताती है कि ये न्यू न्यू टेक्नोलॉजी आई है, इसको यूज़ करके देखिए, तो कैसे ये ऑर्गेनाइजेशन हेल्प करती है उनका?
हाँ, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है ये रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगी।
जी।
आज की डेट में आपको पता है डिजिटलाइजेशन का ज़माना है, सब कुछ ऑनलाइन अवेलेबल है।
बिल्कुल। जी।
आजकल तो एक एक बंदे का नाम जो है वो भी आपके फ़ोन्स में आप एक क्लिक करेंगे, आपको प्रधान का नाम चाहिए आपको डायरेक्ट मिल जाएगा, है ना।
जी।
तो वैसे ही जब ये रजिस्टर्ड हो जाते हैं ये ऑर्गेनाइजेशंस तो इनका जो लिस्टिंग हो जाती है पूरी हमारी उसमें वेबसाइट में डल जाएगा। वहाँ से जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो देख लेंगी जब भी हमें जो है या हमारे पास ये अप्रोच कर जाते हैं, क्योंकि ये प्रोग्रेसिव फार्मर्स हैं, इनोवेटर्स हैं। इनोवेटर्स जो हैं वो डायरेक्टली डील करते हैं, वो डायरेक्टली अपनी समस्या के होते हैं ना कि बोलने के लिए अच्छे होते हैं, आगे बोलने वाले होते हैं, डरते नहीं हैं। तो इनोवेटर्स में वो सब जो क्वालिटीज़ होती हैं वो होती हैं। तो वो जो है वो डायरेक्टली उनको पता है कि कहाँ पे हमें कॉन्टैक्ट करना है। वो डायरेक्टरेट ऑफ एक्सटेंशन में आएंगे या यूनिवर्सिटी में आएंगे, वहाँ पे कॉन्टैक्ट करेंगे, वो बोलेंगे कि हमें जो है ट्रेनिंग्स दी जाए, हमें जो है टेक्नोलॉजी दी जाए।
जी।
और दूसरा ये है कि हमारे भी मैंडेट्स होते हैं, हमें भी अपना अडॉप्शन रेट शो करना होता कि आपने जो पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी निकाली या कोई भी सीड निकाला है वो कितना फील्ड में गया।
जी।
तो हम जो है हम भी डायरेक्टली उन ऑर्गेनाइजेशंस को हम साइट से ढूंढ के, क्योंकि वहाँ पे ग्रुप है, वही बात आ गई फिर से एक समूह है। जब हम एक एक जगह जा रहे हैं जहाँ पे हमें दो फार्मर्स मिल रहे हैं और एक जगह जा रहे हैं जहाँ पे हमें सौ फार्मर्स का ग्रुप इकट्ठा मिल रहा है, तो ऑटोमेटिकली हम क्या करेंगे, सौ फार्मर्स को अप्रोच करेंगे और उसके माध्यम से हम अपनी टेक्नोलॉजी जो है, जो भी है, चाहे हाइब्रिड वैरायटी है, चाहे कोई हमारे इक्विपमेंट्स हैं, टूल्स हैं, वो सब हम फील्ड तक पहुँचाते हैं।
जैसे हमारे खेती के लिए जो पुराने बुज़ुर्ग हैं वो तो बहुत ही उसमें गड़े होते हैं। तो जैसे बीज है, हम बीज की बात आपने की, तो बीज जो होती है वो ज, खेती की जान होती है। तो जैसे आप नए बीजों की बात कर रहे हैं, तो आप कैसी ऑर्गेनाइजेशन कैसे उन लोगों को मोटिवेट करती है, कैसे उनको बताती है कि ये बीज है, ये जो है ये अच्छी वैरायटी का है, कैसे उनको मोटिवेट करती है?
ऑर्गेनाइजेशन जो है, जो फार जो हमारे प्रोड्यूसर्स हैं, सबसे पहले जो मेन जो दस से पंद्रह लोग हैं, सबसे पहले तो वो अडॉप्ट कर रहे हैं टेक्नोलॉजी के, है ना।
जी।
उन्होंने अपनी फील्ड में लगाई वो पर्टिकुलर वैरायटी जो भी है लगाई, तो एक रिजल्ट डेमोन्स्ट्रेशन हो गई।
जी।
उन्होंने लगाई है, एक वो फार्मर्स है जिन्होंने नहीं लगाई है, वही सीज़न है, वही क्लाइमेट है, सब कुछ वैसा है। हो सकता है कि हमारा जो फर्टिलाइज़र एप्लीकेशन है उसमें पीओपी, पैकेज ऑफ प्रैक्टिसेस जो है उसमें थोड़ा सा फ़र्क हो, अदरवाइज़ तो क्लाइमेट कंडीशंस वही हैं, इरिगेशन फैसिलिटीज़ ऑलमोस्ट सेम रहेंगी क्योंकि रेनफेड है यहाँ पे, तो बारिश पे डिपेंडेंट रहते हैं।
फ़र्क हो। सेम है।
तो जो हमारे प्रोग्रेसिव फार्मर्स ने जो वैरायटी लगाई है, जो हमारे जो मेन दस से पंद्रह फार्मर्स हैं उन्होंने लगाई है और जो दूसरे फार्मर्स ने लगाई है, जब वो खुद देखेंगे, उसी गाँव में रह रहे हैं, वो जा रहे हैं आ रहे हैं, उन्हीं फील्ड से गुजर रहे हैं, तो वो देखेंगे कि कितना फ़र्क है।
जी। जी।
हमने भी वही उसी टाइम पे सीज़न वही सोइंग की, उन्होंने भी तभी की, बट उनकी क्रॉप में और हमारी क्रॉप में कितना फ़र्क है।
वही एक कॉपी फ़र्क है।
तो बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, जब आप आँख से देख लेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको दिख जाएगा कि फ़र्क है। तो वो भी अगले साल जब आएगा तो वो फिर उनको अप्रोच करेंगे कि हमें भी वो बीज दो जो आपने लगाया था, है ना।
जी। बिल्कुल सही।
तो वो जो है एक मेथड है, एक रिजल्ट डेमोन्स्ट्रेशन मेथड है जो हम अप्लाई करते हैं उनको विजिबल करने के लिए कि क्या फ़र्क है, जो वैरायटी हम अभी लगा रहे हैं, जो पहले लगाते थे, उन दोनों में कितना फ़र्क है।
करते हैं।
तो ये विजिबिलिटी मेथड से फार्मर्स जो हैं इसको अडॉप्ट कर लेते हैं, उसमें कोई बड़ी दिक्कत ही नहीं आती है हमें।
जी, बहुत अच्छे आपने बताया।
हाँ जी।
अब हमने न्यू टेक्नोलॉजी की भी बात कर ली, बीज की भी बात कर ली। अब सबसे बात है मार्केटिंग की। अब किसान है, उसने बीज अच्छा लगाया, प्रोडक्शन भी बहुत अच्छी हो गई।
हम्म।
अब ऐस क्या ऑर्गेनाइजेशन इस पे भी काम करती है कि फसल उत्पादन अच्छा हुआ है तो उसको मार्केट प्रोवाइड करवाई जाए कि जहाँ उसे अच्छा दाम मिले, उसकी जो उसने प्रोडक्शन की है उसकी मेहनत का अच्छा दाम मिले।
हाँ, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपने पूछा है, क्योंकि हमारा ऐसा है कि हमारे फार्मर्स बहुत ही ज़्यादा आप बोल सकते हैं कि मेहनत करते हैं, है ना?
जी।
कि हमारे फार्मर्स वेजिटेबल्स भी लगाते हैं, सीरियल क्रॉप्स भी लगाते हैं और अपर हिमाचल में चल जाएँ तो वहाँ पे हॉर्टिकल्चर का बहुत है, लोअर में भी है।
जी।
तो वो क्या करते हैं कि फार्मर्स लगाते हैं, ठीक है, बहुत मेहनत की, सब कुछ किया, अच्छी पैदावार भी होगी, बट हुआ क्या, अगर हम वेजिटेबल प्रोडक्शन की बात कर लें, होता क्या है, उन्होंने वेजिटेबल्स लगा दी, अच्छी प्रोडक्शन हो गई, बट जब बेचने की बात आती है तो मिडल मैन बीच में आ जाता है और वो मिडल मैन जो है वो जो टमाटर है, अगर टमाटर की बात करें, दो रुपये किलो उनके खेत से ले लेगा और मार्केट में वो चालीस चालीस रुपये किलो बेचेगा।
जी।
तो जो एक्चुअल में मेहनत कर रहा है वो क्या होगा, डीमोटिवेट हो जाएगा कि मुझे तो कुछ मिला ही नहीं, मैंने इतनी मेहनत की, इतनी मुश्किल से बीज जुगाड़ा, फिर मैंने फर्टिलाइज़र अप्लाई किया, दिन रात खेत में रहा और मेरे हाथ तो कुछ नहीं आया।
डीमोटिवेट हो जाए।
अब उसके डीमोटिवेशन से क्या होगा, वो छोड़ देगा कि मैंने नहीं लगाना, मेरे को क्या फ़ायदा हुआ इस चीज़ का, है ना। तो अब अगर हम सीरियल क्रॉप्स की बात कर लें, जैसे हमारे धान हैं या हमारी जो एरोमा, हमारे धान जो हैं, आप इस साइड चल जाएं कांगड़ा वाली बेल्ट में, तो वहाँ जो धान है उनकी जो खुशबू है वो इतनी अच्छी है कि मतलब आप बना रहे हैं तो बाहर तक खुशबू होती है।
जी। जी जी।
तो वो हमारी एक स्पेशलिटी है। तो हमारे फार्मर्स को अपनी स्पेशलिटी को आइडेंटिफाई करना चाहिए कि ये स्पेशलिटी है। राजमा है, जैसे चंबा के राजमा बहुत फेमस हैं, है ना, बरोट का आलू फेमस है।
जी।
तो हमें अपने जो जगह है उसकी हम आइडेंटिफाई कर लें कि ये हमारे पर्टिकुलर एरिया की जो है स्पेशलिटी है और उसको हम जो है निकाल के लेके आएँ और उसको हम जो है जीआई टैगिंग करवा सकते हैं।
जी।
और इसके अलावा डिजिटलाइजेशन के ज़माने में मार्केटिंग की भी कोई समस्या नहीं है, क्योंकि हम जो है ई नाम के थ्रू मार्केटिंग कर सकते हैं।
जी। जी जी।
अब तो एक क्लिक पे आप पूरी दुनिया में कहीं पे भी अपना सामान जो है बेच सकते हैं, तो वो दिक्कत ही नहीं रही फार्मर को।
बेच सकते हैं।
और मिडल मैन जो था बीच में उसका भी झंझट खत्म हो गया, तो वो मोटिवेट हो रहा है।
झंझट खत्म हो गया।
बट सिर्फ वही बात आ जाती है हट फिर के, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ कि फार्मर्स अवेयर नहीं हैं, अवेयर नहीं है।
अवेयर होने चाहिए। जी।
और अवेयर कैसे होंगे जब वो ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ जुड़ेंगे, क्योंकि ये ऑर्गेनाइजेशंस चाहती हैं ट्रेनिंग करने, ये ऑर्गेनाइजेशन इनके पास नॉलेज होता है टेक्निकल नो how का, इनको पता है कि हमें किस पर्टिकुलर एजेंसी को अप्रोच करना है इनपुट सप्लाई के लिए, तो इन्हें सारा नॉलेज होता है।
जुड़ेंगे।
तो इस इस नॉलेज के साथ क्या है, हमारे जो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं वो भी साथ में जुड़ते हैं, तो वो भी आगे की तरफ चले जाते हैं, है ना, उनकी भी इनकम रेज होती है।
अच्छा। जैसे ऑर्गेनाइजेशंस की बात की, जैसे अब युवा पीढ़ी है, युवा पीढ़ी जो है इस फील्ड से थोड़ा दूर है, तो क्या ये ऑर्गेनाइजेशन उनको कैप्चर करने के लिए, उनको भी समझाने के लिए कुछ ऐसी प्रोग्राम्स करती हैं या कुछ ऐसे एग्जीबिशंस हैं या कुछ उनको मैसेज कन्वे करती हैं कि ऑर्गेनाइजेशंस?
अ, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि अ, मेरा थोड़ा फील्ड का भी एक्सपीरियंस रहता है, मेरे पास रिसर्च प्रोजेक्ट है एक, तो एक्सटेंशन के लिए हम जाते रहते हैं। तो मैंने बहुत ऑब्जर्व किया है कि हमारे जो आज के बच्चे हैं वो या तो बुक्स लेके बैठे रहेंगे, इवन गांव के बच्चों को भी ये पता नहीं है कि ये धान की फसल लगाई है कि ये गेहूं की फसल है। तो अ, ये तो बात सही में सोचने वाली है कि हमारा युवा जो है वो शायद जो खेती बाड़ी है उसको छोड़ के किताबों में चला गया है, बट मतलब आप एक टाइम पास के लिए भी कर सकते हैं ना, सुबह शाम भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप पूरा दिन रात वहाँ लगे रहे, बट उसमें अपना रुझान तो आप रख सकते हैं। पर बच्चे बहुत कम आज की डेट में जो है इंटरेस्टेड है फील्ड में कि ये गोबर कौन उठाएगा, ये कौन करेगा, है ना।
जी।
तो वो जो है वो डेविएट हो रहे हैं। तो इसमें जो है बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है यूनिवर्सिटी भी चलाती है हमारी, है ना।
जी जी।
तो यूनिवर्सिटी जो है वो ट्रेनिंग्स ऑर्गेनाइज करती है फार्मर्स के लिए, यूथ के लिए स्पेशली, कि वो आएँ, आगे आएँ और कृषि को जो है अपने व्यवसाय के रूप में अपनाएँ।
जी। ठीक है। डॉक्टर बिंदिया, आप हमारे इस कार्यक्रम में आए और आपने हमें इतना कुछ इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताया कि किस तरह से काम करती है, किस तरह से जो है खेत से लेकर प्रोडक्शन तक और उसके बाद मार्केट तक पहुंचाती हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद मैडम।
एक किसान दिन रात मेहनत करके हमारी थाली तक अपना भोजन, हमें जो हमारा भोजन है हमें देते हैं। तो हमारे उन किसानों को मैं सलाम करती हूँ। आशा करती हूँ कि आपको हमारा कार्यक्रम अच्छा लगा होगा। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे। अब हमें दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।